नमस्कार, मैं देवेंद्र सिंह बिष्ट स्वागत करता हूँ आपका, आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। ये चैनल बच्चों के लिए इन कार्यपत्रकों को सॉल्व करने के लिए बनाया गया है, जिसमें आज हमारे पास शिक्षा निदेशालय राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली से हमारे पास आया हुआ कार्यपत्रक है हिंदी विषय में कक्षा छः के लिए। आज नौ तारीख है तो आज का पत्रक है। ये worksheet आज की है तो आइए देखते हैं इसमें क्या लिखा है। प्यारे बच्चों, आशा है कि आप सभी स्वस्थ होंगे। आपने पिछली कक्षा में आया, आए कार्यपत्रकों के द्वारा पढ़ाई के साथ साथ अपने रोचक गतिविधियाँ, अनेक रोचक गतिविधियाँ भी की। इस कक्षा में भी हम अभ्यासरत रहेंगे, यानी कि इन्हीं कार्यपत्रकों के माध्यम से मनोरंजन के साथ साथ पढ़ाई भी करेंगे, रोचकता के साथ करेंगे पढ़ाई। तो आशा है कि इन कार्यपत्रकों के माध्यम से ज्ञान के साथ साथ आपका मनोरंजन भी होगा। तो आइए आज एक कविता जो कि हमारे को यहाँ पर दी गई है, बहुत ही प्यारी कविता है, तो इसे पढ़ती है, पढ़ते हैं और इसे गुनगुनाते हैं। तो चलिए गुनगुनाना शुरू करते हैं। सूर्य देव जी हँसते आते, हल्के तप से हमें जगाते, गर्मी में गुस्सा दिला दिखलाते, सर्दी में सब जन को सुहाते। धरती तपती अंबर तपता, अग्निदेव का ताप न घटता, पल पल में दिन रात बनाते, कर प्रकाश से प्राण बढ़ाते। प्रातःकाल पूरब से आते, सायंकाल पश्चिम को जाते, ऊर्जा का वह स्रोत है भारी, सभी ग्रहों का पालनहारी। अब ये देखिए यहाँ पे सूर्य देव जी हँसते आते। जब सुबह होती है तो सूर्य देव जी हँसते हुए आते हैं और हल्के तप से, सुबह की जो धूप होती है वो हल्के हल्के गुनगुनी धूप होती है, गर्म थोड़ी सी उसमें गर्माहट गर्माहट होती है, तो वो जब हम पे पड़ती है तो हम उठ जाते हैं। और जब गर्मी होती है, जैसे आजकल चल रही है गर्मी, तो गुस्सा दिखलाते। गुस्सा कैसे दिख रहा है जी? जब गर्मी बरस रही, इतनी तेज़ धूप हो रही है, बहुत गर्मी हो रही है, पसीना पसीना हो जाता है, ये गुस्सा दिखलाते। जब सर्दी होती है तो सर्दी में सभी जनों को, जन का मतलब सभी आदमियों को, सभी लोगों को, सभी जीव जंतुओं को ये सुहाते हैं, अच्छा लगता है। सर्दियों की जो धूप होती है वो बहुत प्यारी प्यारी धूप लगती है और मन करता है कि धूप में बैठे रहें, तो ये सुहाना हो गया। अगला, धरती तपती अंबर तपता। धरती तो तपती तपती है, उसके साथ अंबर भी, अंबर मतलब आसमान, आसमान भी तपता है।
अग्निदेव का ताप न घटता। जो अग्निदेव है, यानी कि सूर्य की जो आग है, उसका जो है ताप, तापमान बिल्कुल नहीं घटता, वो खत्म होता ही नहीं है, वो जारी रहता है। पूरी धरती भी तपती है और अंबर भी तपता है, लेकिन ताप बिल्कुल कम नहीं होता। पल पल में दिन रात बनाते। अब ये, अब जैसे दोपहर हो रही है, फिर रात होगी, फिर सुबह होगी, फिर रात होगी, फिर ऐसे चलता रहता है। तो पल पल में दिन और रात भी बदल जाते हैं। वो केवल किसके कारण? सूर्य देव के कारण। कर प्रकाश वे प्राण बढ़ाते। अब जब प्रकाश आता है तो उसके साथ ही प्राण भी बढ़ते हैं। प्राण का मतलब जीवन बढ़ता है। धरती पर जो जीवन है वो केवल प्रकाश से है। जैसे हम देखते हैं कि पेड़ पौधे जो है अपना भोजन कब बनाते हैं? जब धूप पड़ती है। तो धूप पड़ती है तो वो क्या करते हैं? प्रकाश संश्लेषण की क्रिया करते हैं और अपना भोजन बनाते हैं। ये आपको विज्ञान में पढ़ने को मिलेगा, साइंस में। और पेड़ पौधों से ही अधिकतर जीव जंतु, अधिकतर क्या सभी उन्हीं पर निर्भर है। पेड़ पौधों से ही भोजन प्राप्त करते हैं, चाहे इंसान हो, चाहे जानवर हो, चाहे कोई भी हो। तो इसलिए प्राण कब बढ़ते हैं? जब प्रकाश होता है। तो प्रकाश कितना महत्वपूर्ण है हमारे लिए। प्रातः काल पूरब से आते हैं। जो प्रातः काल होता है तो वो पूरब दिशा से निकलते हैं, पूरब दिशा से आते हैं। और जब शाम होती है तो पश्चिम दिशा में वो छुप जाते हैं। और जब पश्चिम, इसका मतलब क्या है कि सूर्य देव जो हैं वो पूरब दिशा से आते हैं और पश्चिम दिशा में छुप जाते हैं। ऊर्जा का वह स्रोत है भारी, सभी ग्रहों का पालनहारी। अब देखिए ऊर्जा का जो स्रोत है, ऊर्जा जो उनका ताप है, जो उनकी गर्मी है, जो उनका प्रकाश है, उससे हमें ऊर्जा मिलती है। अब ऊर्जा कई रूपों में मिलती है, जैसे मैंने बताया कि पेड़ पौधे भी अपना भोजन तैयार करते हैं, हर जीव जंतु की इसी प्रकाश से ग्रोथ होती है, वृद्धि होती है। इस पृथ्वी पर जो जीव प्राणी है जितने भी, वो सभी सूर्य की वजह से ही है। अगर सूर्य ना हो तो पृथ्वी बिल्कुल ठंडी रहेगी, ठंडी रहेगी तो ये पूरे जमी रहेगी, जमी रहेगी तो कहाँ से पेड़ पौधे होंगे, कहाँ से जीव जंतु पैदा होंगे, कहाँ से होंगे, नहीं हो सकते। तो कह रहे हैं कि ये ऊर्जा का जो है स्रोत बड़ा भारी स्रोत है और सभी ग्रहों का पालनहारी है। अब सभी ग्रहों का पालनहारी कैसे है? जितने भी हमारे ग्रह हैं, आठों ग्रह, वो सभी इसके चारों ओर वृत्ताकार रूप में घूमते हैं। ये सूर्य के ही चक्कर लगाते हैं, अपनी कक्षा में रहकर सूर्य के चारों ओर घूमते हैं।
ठीक है, तो इसलिए इन्हें सभी ग्रहों का पालनहारी कहा है। आइए अब प्रश्न उत्तर देखते हैं। इसके कुछ बहुविकल्पीय प्रश्न है, ऑब्जेक्टिव ऑब्जेक्टिव वाले। देखिए, इस कविता का उचित शीर्षक होगा, तो उचित शीर्षक क्या होगा? ऑप्शन देखते हैं। सूर्य का प्रकाश, ख हो गया हमारे पास सूर्यदेव, ग हो गया सूर्य नमस्कार। तो बताइए, मैं ही बता देता हूँ, इसमें जो उत्तर होगा वो होगा ख, सूर्य, ख सूर्यदेव। अगला हमारा प्रश्न है, सूर्य हमें कैसे जगाता है? ऑप्शन देखते हैं। क वाला है हल्के ताप से, थपथपाकर, और अगला जो है ग है गुस्सा दिखाकर। ठीक है, किससे कैसे जगाता है? हल्के ताप से, हल्के ताप से जगाते हैं, तो क वाला सही हो जाएगा। अग्निदेव का ताप न घटता पंक्ति का क्या मतलब है? अब अग्निदेव का जो ताप है वो नहीं घटता, उसका क्या मतलब है? इसमें ऑप्शन देखते हैं। क है गर्मी खत्म हो जाती है, गर्मी बढ़ जाती है, गर्मी कम नहीं होती है। तो इसका जो उत्तर होगा कि पहला भी नहीं हो सकता कि गर्मी तो खत्म होता ही नहीं है, उसके बाद गर्मी बढ़ जाती है, बढ़ती तो है ही, और गर्मी कम नहीं होता। तो इसमें क्या है, उत्तर जो हमारा होगा वो होगा गर्मी कम ना होती। आगे देखिए, सूर्यदेव किस दिशा से उदय और वह अस्त होते हैं? किस दिशा में? तो उदय और अस्त, तो इसमें पूरब पश्चिम, उत्तर दक्षिण और उत्तर पश्चिम। तो इसका उत्तर होगा का, पूरब इसमें निकलते हैं, पूरब से आते हैं और पश्चिम में छुप जाते हैं। आगे देखिएगा, कहाँ आगे है हमारे पास कविता में आए तुकबंदी वाले शब्दों को खोजिए। तो तुकबंदी आते और जगाते, तो आते और जगाते में देखिए तुकबंदी किसे कहते हैं? तुकबंदी होता है एक पंक्ति से दूसरे पंक्ति तक। पहला जैसे आते और जगाते, फिर दिखलाते और सुहाते, फिर तपता और घटता, फिर बन बनाने और बनाते, फिर आते जाते, भारी भारी और हारी। तो जैसे उसने यहाँ पे लिखा है कि जगाते, दिखाते और सुहाते, तो हमें यहाँ पे लिख देना है दिखाते और यहाँ पे यहाँ पे सुहाते, ठीक है। फिर नीचे लाइन में आ जाएगा। इन दो पंक्तियों को जोड़ देना है, ये ये दोनों जो अंत की के शब्द हैं उन्हें जोड़ना है। आते जाते, भारी हारी। तो ये तुकबंदी हो गई, जो अंत के शब्द होते हैं, ये तुकबंदी कहलाती है। तो प्यारे बच्चों, ये था कक्षा छः के लिए कार्यपत्रक का हल। और इसको ध्यान से देखिए, अपनी कॉपी में कीजिए, इनके प्रश्न उत्तरों को कीजिए और इस तरह की कविता बनाने की का प्रयास कीजिए। और ये वीडियो लाइक कीजिए और अपने सभी मित्रों को शेयर कीजिए। साथ ही साथ मेरे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें। तो आइए मिलते हैं अगली कक्षा में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।